जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Astro aaj. आज हम चर्चा करने वाले सितंबर के महीने में kanya rashi वालों के राशिफल के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले उनकी ग्रह स्थिति देख लेते हैं। देखिए, kanya rashi के हिसाब से अगर हम मासिक उनकी कुंडली बनाएं तो इस समय पे क्या है, चंद्रमा उनके लगन में स्थित होंगे और तृतीय भाव में गुरु इस महीने विराजमान होंगे kanya rashi वालों के। चतुर्थ भाव में शनि और केतु विराजमान होंगे और इसके साथ में दसम स्थान में राहु विराजमान होंगे और द्वादशेश द्वादश स्थान में सूर्य, मंगल, बुध और शुक्र विराजमान होंगे। अब ये सारे ग्रह जब एक जगह पे विराजमान होते हैं तो kanya rashi का फलादेश क्या बनता है, इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले इनकी हेल्थ के बारे में बात कर लेते हैं। तो इस महीने kanya rashi वालों का हेल्थ काफ़ी अच्छी रहेगी क्योंकि लगन में ही चंद्रमा विराजमान है। तो जो मानसिक विकार काफ़ी समय से चलता आ रहा है, जो टेंशन चलती आ रही है आपके अंदर, जो परेशानी में आप सरकारी परेशानी में घिरे हुए हैं महाराज, तो वो परेशानी का हल आपको सितंबर के महीने में मिलता नजर आएगा। दूसरा, धन की स्थिति की बात करें तो धन की, धन का स्वामी आपका शुक्र है इस समय पे मासिक कुंडली के अनुसार, और वो व्यय में बैठ गया, यानी कि kanya rashi वालों को धन की प्राप्ति तो जरूर होगी, लेकिन kanya rashi वालों के ऊपर खर्चा पहले से ही आया हुआ है, योजना बन चुकी है, कर्जा चुकाना है, तो पैसा आके यूं झट निकल जाएगा। और पैसे आने का जो योग बनता है वो 8 सितंबर से लेकर और 23 सितंबर के बीच में आपके पास पैसा आने लगेगा, लेकिन पैसा बचेगा नहीं क्योंकि सप्ताह जो आपके आ, जो आपके द्वितीयेश है वो जो है द्वादशेश में जाके बैठा हुआ है। द्वादशेश क्या होता है मित्रों, वो खर्चे का स्थान होता है और वहाँ पर बैठा है, तो यानी कि जो आपके 3-4 महीने से जो खर्चे चल रहे थे, जो खर्चे होने, जो कर्जा चल रहा था, वहाँ पर आपके पास पैसा आएगा और वहाँ चला जाएगा। साथ ही साथ प्रॉपर्टी को रेनोवेट कराने के भी इस समय योग बन रहे हैं क्योंकि शनि के साथ में केतु चतुर्थ स्थान में बैठा है और चतुर्थ स्थान मित्रों माता का भी होता है, तो कहीं ना कहीं माता को भी पैर की समस्या या हड्डियों की परेशानी इस महीने थोड़ी बहुत रहने वाली, ज़्यादा नहीं थोड़ी बहुत रहने वाली है। और संतान सितंबर के महीने में संतान की ओर से कुछ खुशखबरी आपको प्राप्त होगी, या तो संतान को बहुत अच्छी नौकरी मिल जाएगी या संतान का एजुकेशन में बेटरमेंट आ जाएगी, कुछ ना कुछ आपको संतान से संबंधित खुशखबरी आपको प्राप्त होगी। और, और सितंबर के ही महीने में करीबन 18 तारीख से लेकर और 30 सितंबर के बीच में आपकी यात्रा के भी योग, योग बनते हैं। हो सकता है कि आप विदेश जाए, नहीं तो लंबी दूरी की यात्रा के योग आपके सितंबर के महीने में बन रहे हैं। तो ये था kanya rashi का राशिफल और इस कार्यक्रम में मुझे इतना ही, और इस कार्यक्रम में बस इतना ही। दीजिए मुझे इजाज़त। जय माता दी।